भारतीय सेना ने बीते कुछ वर्षों में अपना पूरा ध्यान भविष्य में होने वाले युद्धों पर केंद्रित किया है। ऐसे में सेना के लिए युद्धक साजो सामान, हथियार भी उसी लिहाज से उपलब्ध कराए जा रहे हैं। इसी बीच रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने भी भविष्य के हथियारों पर काम करना शुरू कर दिया। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारत के ऐसे कौन से पाँच हथियार या प्रोजेक्ट हैं जो भारत को बहुत ही सक्षम बना देते हैं और दुश्मनों का दम निकालने में पूरी तरह से सही उतरते हैं। तो सबसे पहले जो आता है वो है S L U A V, submarine launched U A V. देखो, भारतीय नौसेना के लिए नए हथियार की तैयारी हो रही है। कुछ समय में नौसैनिक पनडुब्बियों में ऐसे ड्रोन्स तैयार तैनात किए जाएँगे जो पानी से निकल के दुश्मन के जहाज, विमान या जमीन पोस्ट को तबाह कर देंगे। ये आत्मघाती ड्रोन होंगे, यानी ये खुद को खत्म करके दुश्मन की पूरी तरह बर्बाद कर देंगे। भारतीय नौसेना ने DRDO के जरिए इस तरह के हथियार को बनाने की ज़रूरत के लिए एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया था। ऐसे पाँच हथियार जो भारत को सुपर पावर बनाने की क्षमता रखते हैं और DRDO के वैज्ञानिक कई सालों से इन हथियारों पर काम कर रहे हैं। इस घातक हथियार पर भारत ही नहीं, अमेरिका, रूस और चीन भी इस पर काम कर रहे हैं, परंतु अभी तक सफल नहीं हुए हैं। जबकि भारत इसी दिशा में इन घातक हथियारों को विकसित करने में चीन जैसे देशों से कहीं आगे पहुँच गया है। यह हथियार दुर्गा काली से भी अधिक घातक है। अभी तक तो इसकी जानकारी खुलकर सामने नहीं आई है। हो सकता है आप इसके नाम से भी वाकिफ ना हो। चीन और अमेरिका भी इस पर काम कर रहे हैं। अगर भारत को इसे बनाने में सफलता मिलती है तो ये तो तय है कि हिंद महासागर में भारत अपना वर्चस्व बना लेगा। ये एक ऐसा ड्रोन है जिसे सबमरीन से लॉन्च किया जाएगा। सबमरीन में बनी ट्यूब से इसे लॉन्च किया जाएगा और ये सटीक अपने टारगेट को हिट करता है। दूसरे नंबर पर आती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेल गन।
DRDO बना रहा घातक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेल गन। ये जो है भारत भविष्य का हथियार, नभ, थल और जल तीनों सेनाओं की बनेगा ताकत। क्या है ये? देखो, DRDO भविष्य के हथियारों पर भी कार्य कर रहा है। इसी सिलसिले में उसने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेल गन बनाने की शुरुआत की। इस गन की खूबी यह है कि यह बिना विस्फोटकों के 200 किलोमीटर की दूरी से फायर कर सकती है। बारूद की जगह इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड का प्रयोग किया जाएगा। इस सिस्टम में इलेक्ट्रिक करंट से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड तैयार होता है, जिसके कारण रेल गन में लगा हुआ गोला ध्वनि की रफ्तार से भी छह सात गुना ज़्यादा तेज़ी से बाहर की ओर निकलता है। इस तोप की खासियत यह है कि इसमें गोला दागने के लिए बारूद नहीं, बल्कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड का इस्तेमाल किया जाता है। DRDO ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। पुणे स्थित इसकी प्रयोगशाला armament research and development establishment यानी एआरडीई में इस पर काम शुरू किया गया है। यह थल, नभ और जल सेना तीनों के लिए भविष्य का एक महत्वपूर्ण हथियार साबित होगा। आने वाले समय में यह तोप भारतीय सेना में शामिल होता है तो नभ, जल, थल तीनों सेनाओं के लिए यह घातक हथियार होगा। जानकारी के मुताबिक इस तोप में गोला दागने के लिए जो मैंने पहले बताया कि बारूद नहीं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड का इस्तेमाल होता है और यह इस तोप में इलेक्ट्रिक करंट के ज़रिए जो गतीय ऊर्जा पैदा की जाती है, जो गोले को ध्वनि की रफ्तार से छह से सात गुना ज़्यादा रफ्तार से फेंकेगी। DRDO के पूर्व वैज्ञानिक डॉक्टर रवि गुप्ता ने बताया कि अमेरिका व रूस समेत कई देश इस तकनीक पर काम कर रहे हैं। यह समुद्र में दुश्मन के जहाज़, मिसाइल हमले, दुश्मन के वायुयान को गिराने में पूरी तरह से सक्षम है। तीसरे नंबर पर आता है प्रोजेक्ट विष्णु। क्या है प्रोजेक्ट विष्णु? इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत दो तरह की मिसाइलों की को विकसित किया जा रहा है। 700 किलोमीटर रेंज और दुश्मन को कोई मौका नहीं। चलिए जानते हैं शौर्य मिसाइल क्यों है खास। चीन के साथ सीमा पर तनाव के बीच भारत रोज रक्षा तकनीक में कामयाबी हासिल कर रहा है। पिछले कुछ महीनों में कई डिफेंस और मिसाइल सिस्टम समेत एडवांस्ड वेपन सिस्टम का भी टेस्ट किया गया है।
शौर्य एक ऐसा डिलीवरी सिस्टम है जिसे एक कंपोजिट कैनिस्टर में स्टोर किया जा सकता है। इस वजह से मिसाइल को कहीं भी तैनात करना और बाहरी चीज़ों से बचाना बहुत ही आसान है। यह मिसाइल 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर मैक 7 या 2.4 किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से चलती है। टारगेट को हिट करते वक्त इसकी रफ्तार मैक फोर हो जाती है। इसका वॉरहेड 160 किलोग्राम का है। मिसाइल की रफ्तार इतनी तेज है कि सीमा पार बैठे दुश्मन के रडार को इसे डिटेक्ट, ट्रैक करने और इंटरसेप्ट करने के लिए 400 सेकंड से भी कम का वक्त मिलेगा। पड़ोसी देश और दुश्मनों की तो नींद उड़ा देगी यह बैलिस्टिक मिसाइल। समुद्र और ज़मीन दोनों से हमला करने की क्षमता है। <clears throat> पाकिस्तान और चीन के साथ पिछले कुछ समय से जो तनावपूर्ण माहौल बना हुआ है, ऐसे में भारत का नई मिसाइलों का सफल परीक्षण परीक्षण करना अहम हो जाता है। तीन अक्टूबर को भारत ने शौर्य मिसाइल के नए संस्करण का सफल परीक्षण किया था। यह मिसाइल के मिसाइल फैमिली का हिस्सा है। हाइपरसोनिक मिसाइल एडवांस किस्म के हथियार हैं, जो ध्वनि की गति से भी पाँच गुना ज़्यादा स्पीड में चल सकती है। यह मिसाइल दुश्मन के ठिकाने को तबाह करने के लिए होती है। अगर आसान भाषा में समझें तो हाइपरसोनिक मिसाइल एडवांस किस्म के हथियार हैं, जो ध्वनि की गति से भी पाँच गुना ज़्यादा गति में चलती हैं। यह मिसाइल दुश्मन के ठिकाने को तबाह करने के लिए इतनी तेज गति से चलती हैं कि इन्हें ट्रैक कर पाना और रोक पाना मुश्किल हो जाता है। इसलिए इसकी गिनती सबसे घातक हथियारों में आती है। अगले नंबर पे आता है आईएनएस विशाल। जी हाँ, आईएनएस विशाल पैंसठ हज़ार टन वजनी का हो सकता है, जबकि आईएनएस विक्रांत और आईएनएस विक्रमादित्य का वज़न पैंतालीस हज़ार टन के करीब है। इस युद्धपोत की लंबाई दो सौ चौरासी मीटर हो सकती है, जबकि आईएनएस विक्रांत की लंबाई दो सौ बासठ मीटर और आईएनएस विक्रमादित्य की लंबाई भी दो सौ चौरासी मीटर की है। आईएनएस विशाल की ऊंचाई 60 मीटर और चौड़ाई भी 60 मीटर हो सकती है। आईएनएस विशाल पर एक साथ करीब 55 फाइटर प्लेन तैनात होने की उम्मीद है, जबकि आईएनएस विक्रमादित्य पर करीब 35 और आईएनएस विक्रांत पर 30 फाइटर प्लेन तैनात हो सकते हैं।
आईएनएस विशाल की अधिकतम स्पीड 55 किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है और इसकी अधिकतम रेंज 14000 किलोमीटर होने की संभावना है, जबकि आईएनएस विक्रांत की अधिकतम स्पीड 50 से बावन किलोमीटर प्रति घंटे है। आईएनएस विक्रांत को सोलह सौ लोगों के रहने के लिए डिज़ाइन किया गया, जबकि आईएनएस विशाल में एक साथ जानते हैं कितने लोग रह सकते हैं? 2300। तो आप समझ सकते हैं कि ये अपने नाम को सार्थक करता है, यानी आईएनएस विशाल मतलब विशाल। अगले नंबर पे आता है L R S A M long range. तो एक टारगेट के लिए दो मिसाइल, 400 किलोमीटर अटैक रेंज, ये है DRDO का अभेद्य आसमानी रक्षक। भारत में ऐसा कवच तैयार हो रहा है जो चीन और पाकिस्तान की मिसाइलों को आसमान से में ही बेसर कर देगा। अगर भविष्य में युद्ध हुआ तो हिंदुस्तान पर हमला करने के दुश्मन के मंसूबे कामयाब नहीं हो पाएँगे। देश में रूस के एस फोर हंड्रेड मिसाइल सिस्टम का इंडियन वर्जन बन रहा है, जिसे रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन तैयार कर रहा है। इसका नाम long range surface to air missile यानी एल आर एस ए एम है। इसकी ताकत जानते हैं। इस स्वदेशी S four hundred missile system को फिलहाल L R L R S A M नाम दिया गया है। स्वदेशी L R S A M दुश्मन के विमानों और मिसाइलों को मार गिराने में सक्षम होगा। भारत का स्वदेशी एयर डिफेंस सिस्टम बिल्कुल रूसी S four hundred missile system की तरह काम करेगा। इसकी रेंज एस फोर हंड्रेड के जैसे ही 400 किलोमीटर तक होगी। एस फोर हंड्रेड की ही तरह स्वदेशी L R S A M भी दुश्मन के फाइटर जेट्स, बैलिस्टिक मिसाइलों और अट्रैक्ट अटैक ड्रोन को हवा में ही मार गिराने में सक्षम होगा। रक्षा सूत्रों के मुताबिक भारत का long range surface to air missile तीन लेयर वाला होगा, यानी इसमें सतह से हवा में मार करने वाली तीन अलग अलग रेंज की मिसाइलें फिट होंगी, जो अलग अलग दूरियों पर हिंदुस्तान की ओर आते हवाई दुश्मन को आसमान में ही देंगी, भेद देंगी। इससे एक टारगेट पर दो मिसाइलें दागी जा सकेंगी। तो अब आप समझ लीजिए कि इतना पांच घातक हथियार और प्रोजेक्ट के को देखते हुए क्या दुश्मन कभी भारत की तरफ बुरी नज़र से देखेगा? प्लीज़ कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।